नमस्कार दोस्तों, JASSI TECH में आपका हार्दिक स्वागत है। एक रिलेटिवली नया इंडेक्स है finnifty, जिसकी एक्सपायरी होती है मंगलवार के दिन, ट्यूसडे वाले दिन। बहुत लोग चाहते हैं कि उसमें HERO ZERO के बारे में बताया जाए, HERO ZERO किस तरह से बन सकती है, बनती भी है या नहीं बनती। पहली बात तो ये समझ लीजिए कि HERO ZERO जो होती है, हर बंदा ये सोचता है कि उसमें हीरो ही बनेगा। प्लीज अंडरस्टैंड, HERO ZERO में जीरो के भी चांसेस होते हैं, जीरो भी आप हो सकते हैं, तो इस पॉसिबिलिटी को नकार के मत चलिए। और खैर मैं अभी बता दूँ, हम सेबी रजिस्टर्ड नहीं हैं और ना ही हमारे चैनल पर कोई भी वीडियो पे कोई भी बाय सेल की सलाह दी जाती है, कोई भी डिस्कशन है वो एकेडमिक ही है। अब जैसा मैंने आपको बताया है कि finnifty की एक्सपायरी होती है मंगलवार को, तो मंगलवार को वो एक्सपायरी किस तरह से आपको ट्रेड करनी है, आइए जरा एक बार को समझते हैं। मैं कैसे करता हूं, मैं वही चीज आप लोगों के साथ शेयर करने की यहाँ कोशिश करूँगा। देखिए, मैं मंगलवार को अगर finnifty पे काम करता भी हूं तो मैं पूरा दिन आराम से बैठता हूं, मैं कोई ट्रेड उसमें नहीं लेता जब तक ढाई ना बजे। टू थर्टी पर, टू थर्टी पी एम पर मैं अपना ट्रेड लेता हूं, which is a hero zero trade, which is a zero hero trade, I would say zero hero trade. अब ZERO HERO TRADE में मैंने क्या बोला, हो सकता है कि आप जीरो भी हो जाएँ तो उस चीज को लेकर चलिएगा, यानी कि उतना ही इसमें कैपिटल इन्फ्यूज कीजिएगा, उतना ही पैसा लगाना है जितना हम जीरो कर सकें। जैसे मैं लगभग लगभग दो से ढाई हजार, तीन हजार तक का कैपिटल ऐसा होता है जो मैं लगा सकता हूँ, लॉस भी हो जाए तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर सिर्फ ZERO HERO ही करना है तो उसके लिए कितना पैसा चाहिए, प्लीज अंडरस्टैंड कि ZERO HERO करना है तो एक एक लॉट से स्टार्ट कीजिएगा। आगे आपका एक्सपीरियंस कैसा रहता है आप उस पर काम कर सकते हैं, पर मैंने स्टार्ट जो किया था वो एक एक लॉट से किया था। ढाई बजे के करीब, टू थर्टी के करीब आप जो भी उस समय एटीएम होगा, एट द मनी होगा, एट द मनी होता है स्पॉट प्राइस। लेट अस से आपका स्पॉट प्राइस है nineteen four hundred twenty, spot price उस समय देखिएगा उन्नीस चार सौ बीस के करीब अगर मान लिया आपका स्पॉट प्राइस है। अब आप जब उन्नीस चार सौ बीस के करीब आपका स्पॉट प्राइस है तो आपको उस समय, उस समय में आपको नाइनटीन फोर हंड्रेड जो भी nearest, nearest strike price, nearest strike price जो है वो देखना है। और इसके नियरेस्ट कौन सा स्ट्राइक प्राइस होगा, नाइनटीन फोर हंड्रेड। अगर यही नाइनटीन फोर एट्टी या फोर नाइनटी होता तो उसका नियरेस्ट होता नाइनटीन फाइव हंड्रेड, बट अब ये नाइनटीन फोर ट्वेंटी है तो इसका नियरेस्ट स्ट्राइक प्राइस है नाइनटीन फोर हंड्रेड। तो हम क्या करेंगे, नाइनटीन फोर हंड्रेड की ही कॉल और नाइनटीन फोर हंड्रेड की ही पुट इक्वल मात्रा में, ऐसा ना हो कि एक लॉट कॉल ले रहे हो तो दो लॉट पुट ले रहे हो, नहीं, अगर दो लॉट कॉल है दो लॉट ही पुट है, एक लॉट कॉल है तो एक लॉट ही पुट का ले रहे हैं। अब ध्यान देने वाली क्या बात है, इन दोनों की कंबाइंड की cost, combined cost should not be, combined cost should be less than, less than 40। एक हो सकता है कि आपको उन्नीस चार सौ बीस पे जब हो तो आपको हो सकता है कि जो कॉल है वो तीस रुपए की मिल रही हो और पुट जो है वो दस रुपए की मिल रही हो। तो आपको ये ध्यान मद्देनजर रखना है कि चालीस रुपए से ऊपर किसी भी तरह से इसकी कॉस्ट ना जाए। फोर्टी रुपीज का आपका कॉस्ट रहना चाहिए, combined cost of call and put. अब एजम्पशन यहाँ पे ये है कि किसी भी तरफ, या तो 19450 के ऊपर, 19450 के ऊपर अगर एक्सपायरी होती है तब भी आप प्रॉफिट में आते हैं, तब भी आप प्रॉफिट में आते हैं, या 19440 के ऊपर भी अगर एक्सपायरी होती है तो आप 440 के ऊपर एक्सपायरी होती है तब भी आप प्रॉफिट में आते हैं। और ये on at the time of expiry की बात करता हूं, और अगर आप पीछे की बात करें तो 19360 तब भी आप प्रॉफिट में आते हैं। बट अगर मैं इतना वेट करने लग जाऊंगा, कई लोग कहेंगे सर इतना इतना लंबा होता है। देखिए एक तरफ की मूवमेंट होगी और वहां से 70 से 80 पॉइंट की मूवमेंट होगी, यूजुअली 70 से 80 पॉइंट की मूवमेंट होती है। तो ये जो आपका 40 है, जो आपकी कंबाइंड कॉस्ट है, one side will become 60 plus. जब ये 60 प्लस हो गया तो साहब आप समझ जाइए कि आपको प्रॉफिट बुक कर लेना है या आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करना है। ध्यान रखने की बात यह है कि इक्वल क्वांटिटी रखनी है, क्वांटिटी हल्की रखनी है, उतने ही से ट्रेड करना है जितना आप लॉस ले सकें, क्योंकि इस केस में जीरो भी आप हो सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आप हीरो ही बनेंगे, ठीक है। और 40 की कंबाइंड कॉस्ट होनी चाहिए कॉल और पुट की। 2:30 बजे से पहले इसको हम नहीं करते, 2:30 बजे के बाद ही करेंगे। और मैक्सिमम कितने बजे तक चल सकते हैं हम? मैक्सिमम 2:59 पीएम तक ही हम इसमें रहेंगे। जो भी करना होगा वहां तक करके हम बाहर निकल जाएंगे। इस केस में क्या प्रॉफिट के ही चांस है? जी नहीं, मैंने पहले ही बताया, इस केस में आप लॉस भी कर सकते हैं। तो आपको अपनी रिस्क मैनेजमेंट करके चलनी है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात करके, फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह के बिना कुछ नहीं करना है। This is just one of my studies that I have done. ये मेरी अपनी स्टडी है, अकेडमिक स्टडी है मेरी, जो कि मैंने यहाँ पे यूट्यूब पर शेयर की है। अगर किसी को इसका लाभ होता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो मेरा पर्पस सिर्फ एकेडमिक और एकेडमिक ही है। अब दोस्तों, अगर आप हमारे से सीखना चाहते हैं निफ्टी, finnifty, banknifty पर, तो बैचेस चलते रहते हैं हमारे, तो किसी को भी उसका लाभ लेना हो तो 7834876736 पर व्हाट्सएप कर सकता है। ये नंबर हमने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है। तो गुड लक है मेरी तरफ से, आप लोग ट्रेडिंग कीजिए, stay as a happy trader, और दो तीन चीजों का ध्यान रखिए, कभी भी पोजीशन को होल्ड करके नहीं जाते हैं हम लोग। FINNIFTY, निफ्टी, banknifty में हम कभी भी पोजीशन होल्ड करके ओवरनाइट नहीं लेके जाते। अपनी पोजीशंस को हमेशा हल्का रखते हैं, ज़्यादा हैवी रखने की ज़रूरत है नहीं। तो अब मुझे दीजिए इजाज़त, शुक्रिया, नमस्कार, धन्यवाद। और अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर सकते हैं, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। नमस्कार।